नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका exam warrior के online study platform पर तो आज हम mock test number 25 करने वाले हैं और इसमें मैंने कुछ important questions include किये हुए हैं और एक बात मैंने exam warrior के नाम से telegram पर group बनाया हुआ है जहां पर मैं आपको free of cost जो भी मैं पढ़ाऊंगा आपको जैसे general science के या फिर biology जो भी चीज मै आपको पढ़ाऊंगा उसके हिंदी के PDF आपको free में provide करवा दूंगा चाहे बहां पर मैं आपको world geography पढ़ाऊं Indian geography पढ़ाऊं history पढ़ाऊं हर एक चीज के आपको बहां पर पीडिया बिल्कुल free of cost मिलने वाले है तो link मैं description में दे दूंगा या फिर comment section में भी मैं link दे दूं question है number series का अब video को pause कर लो अब ऐसे question आपको आने चाहिए क्यूंकि आप हिमाचल प्रदेश police constable की तियारी कर रहे हो तो इसमें number series अच्छे level का पूछा जाता है और यह थोड़ा mid level का है मतलब आपको यह question आना ही चाहिए तो video pause करो और comment करके मुझे answer बताया करो जब आप comment कर होगे तो यह आपके लिए बहतर रहेगा अगर आपको गलती करते हो तो जो चीज़ आप सीखोगे भूलोगे नहीं यह आपके लिए ही बहतर रहेगा तो चलिए इस question को करते हैं तो यहाँ पर हमारे पास series दी गई है 2, 15, 4, 12 अब जिसको number series आती ही नहीं है वो एक बार description मे मैंने number series करवाई हुई है और हर बार में उसमें मैंने आपको बताया हुआ है कि जब भी number series पहले चोटी है फिर बड़ी हो गई फिर अचानक चोटी हो गई फिर बड़ी हो गई फिर चोटी फिर बड़ी तो इसका मतलब पहले तो condition यह मान कर चलो कि इसमें 2 series आई है क्योंक पर 8 हाएगा क्योंकि हर बार यहां पर दो दो एड हो रहा है और यहां आप देखोगे दूसरी वाली जो condition है यहां पर 15 से 12 हुआ पहले माइनस 3 हुआ है ना माइनस 3 हुआ फिर 12 से 7 हुआ तो मतलब माइनस 7 हुआ पर माइनस 5 हुआ बारा से यह 7 बन गया तो माइनस 5 हुआ तो 7 से यहां पर कितना 0 होगा आप देखोगे पहले माइनस 3 फिर माइनस 5 तो फिर माइनस 7 होगा यहां पर यहां पर माइनस 7 होगा क्योंकि यहां पर जो है और नंबर में माइनस किया जा रहा है पहले 3 फिर 5 फिर 7 तो यहां पर आएगा 0 तो यहां पर 8 और 0 हमारा सही अं दनराशी पर अगर यहां पर compound interest और simple interest का अंतर पूछा जाए अब यह काफी interesting question है अब पिछले question की तरह यहां पर धनराशी नहीं दी गई हमें धनराशी भी find करनी है हमने क्या क्या करना है दनराशी find करनी है और हमने यहां पर धनराशी find करनी है थी यहां पर कहा गया है कि किसी धनराशी पर 10% बारशिक दर पर 3 वर्षों का चकरविदी व्याज और साधानन व्याज का अंतर है 620 रूपए तो धनराशी कितनी होगी तो धनराशी हमने find करनी है यहां देखो हमने बस इस percent से पूरा question करना है 10% को क्या मैं 10 बटा 100 लिख सकता हूं हां लिख सकता हूं तो इसे मैं काटूंगा तो यह हो जाएगा मेरा एक बटा 10 एक बटा 10 है तो तीन वर्षों के लिए पूछा गया है जो मैंने आपको trick करवाई थी आपको याद होनी चाहिए जिसने नहीं देखी है एक बार चैनल म को मिल जाएगी आपने सीधे वीडियो में चेक करते रहना है तो बहां पर कोई मिल जाएगी वहां मैंने काफ़ यह इच्छी तुरिक सी बताया हुआ हूँ तो तीन साल का पूछा गया है तो इसे हम मानते हैं इंट्रस्ट और इसे मैं मानता हूं मोल्धन तो इसे मैं 3 मान यह याद रखना है आपने तो यह निकल कर आया दस अब दस पर निकालेंगे हम है ना हम निकालेंगे दस पर एक बटा दस परसेंट तो यह बनकर आजागा एक तो तीन वर्षों का जो रूल होता है यह है यह यहां पर निकल कर आएगा हमारे पास ये तो हमारा देखो इसको हम कभी include नहीं करते इसको include क्यों नहीं करते क्योंकि पहले वर्ष का interest simple interest और compound interest दौनों का बराबर निकल कर आता है अंतर होता है दूसरे वर्ष से तो इसे हम add करेंगे ये हो जाएगा हमारे पास 30 और इसे जब करेंगे एक तो ये 31 आएगा तो जब 31 रेशो हमारे पास ये हमारे पास क्या है simple और compound interest का अंतर है तो जब ये 31 रेशो हमारे पास बनकर आया कितना ये 620 है 620 क्यों लिखा मैंने क्योंकि यहां पर नियोंने कहा है कि 17 और चक्रविदी ब्याज का अंतर 620 है तो जब 31 रेशो हमारा 620 के बराबर है तो एक रेशो किसके बराबर होगा तो आगया 20 20 आया ये हमने 20 माना एक रेशो हमारे पास 20 निकल कर आया और हमने पी कितना माना था पी हमने माना था 1000 तो बस इस 20 को आपने गुणा कर देना है एक हजार से 20 हजार आपका अंसर है तो हमारे पास आ गया इसका मूलधन अगर मान लो अब आपके पास मूलधन दिया होता और आपसे अंतर पूछा जाता ये कॉश्चन अगर इस परकार से पूछा जाता तो उसमें आपने क्या करना है इस 10 को आप ऐसे लिख लेंगे 10 बटा 100 तो ये बन कर आजाएगा 1 बटा 10 तो 20 हजार पर 1 बटा 10 जो किया गया 2000 अब 2000 पर निकलेगा क्योंकि तीन वर्ष के लिए हमने इसे निकालना है तो ये बन कर आजाएगा 200 एक बटा 10 तो बीस तक हमने से करना है तीन वर्षों का निकाला गया है तीन वर्षों का रूल है इसको तीन सेन्से करो इसे एक से गुणा करो अब आपधूरे को हम एच नहीं करेंगी क्योंकि हमेशा दूसरे वर्ष के बादसे आता है simple interest और compound interest में तो यहां पर यहां पर यहां आएगा हमारे पास इस तीन से गुणा करेंगे तो 600 इसे एक से गुणा करेंगे तो 20 का 20 आएगा तो 620 हमारे पास अंतर निकल कर आया तो इस परकारते यहां पर 620 हमारे अंतर निकल कर आता अगर आपके पास अंतर पूछा गया होत नेक्स कॉश्शन की बात करते हैं जो कि है सिलोजम का अब आपने मुझे कमेंट करके बताना है कि किन-किन बच्चों को सिलोजम पर डाउट है जिन जिन बच्चों को डाउट होगा तो मैं आपके लिए इसके जो स्पैसिफिक वीडियो बना कर आऊंगा सिलोजम की अब यहा कुछ बी सी नहीं है कुछ एसी नहीं है अब यहां पर इसकी शॉट ट्रिक मैं आपको बताने वाला हूं कि जब भी आपके पास सिलोजम में स्टेटमेंट पॉजिटिव में दी गई हो और जो कंक्लूजम नेगरिटिव में आ रहा हो तो यहां पर कोई भी अंसर इसका नह अफ्यों नहीं होंगे यह हमें नहीं पता और ऐसा बता क्योंकि यहां पर सभी एबी है कुछ भी सी नहीं जबकि अपे कैसे गलता है कंडिशन नाइधर और नॉर सी नहीं यहां कहागा है कुछ A B है तो कुछ A है वो B है कुछ B कोई B B C नहीं है तो कोई B B है वो C नहीं है यह तो पहला हमारा डाइगराम बना अब ऐसा भी तो हो सकता था कि कुछ A है वो B है और कहा गया है कि कोई B B C नहीं है लेकिन यह भी तो हो सकता है कि कुछ A C हो है ना यह तो हो सकता है ना अब पह सब ठीक होगा जिए यहां पर भी कंडिशन फॉलो होगी और यहां पर भी अगर यह कोई भी अ C नहीं है तो जो कोई भी A है वो C नहीं है तो यहां आप देखोगे कोई भी A C नहीं है हाँ यहां पर तो यह ठीक हो रहा है इस वार लेकिन यहां गलत हो रहा है क्योंकि यहां पर कुछ A C है तो यह भी गलत हो गया यहां बनेगा नाइदर और नौर का वाला आइदर और यह यहाँ पर option आएगा आईदर और और यहाँ option क्यूंhm आएगा क्योंकि जब भी आपके पास question में पहले कहा गया हो कुछ है कुछ नहीं है जैसे कहा गया को कुछ a c है और फिर कहाанов है कि कोई b a c नहीं है तो यहाँ पर either or वाला option ठीक हो जाएगा आपके पास, आपके पास option यहाँ पर ऐसे दिये गए होते हैं, जैसे कि first follow, second follow, या फिर both follow, या फिर none of these, या फिर either or, तो यहाँ पर आपका question हो जाएगा either or वाला ठीक, और either or तबी होता है, जब पहले हमारे conclusion में कहा गया होता है कि कुछ नहीं है, ठीक है, अब बात करता है, दूसरे conclusion की, यहाँ कहा गया है, कुछ A, C है, यह भी गलत हो गया, क्यूंकि यहाँ पर तो कुछ A, C नहीं है, यहाँ एक में गलत, तो question गलत, यह गलत हो गया, कुछ A, C नहीं है, अब यहाँ देखिए, कुछ A, C नहीं है, जो ये पर भी ये भी ठीक हो रहा है तो इसका मतलब यहां पर ये ठीक हो जाएगा यहां आपका option आजाएगा only second follow तो इस प्रकार से ये symbolism के question होते हैं इन्हें आपने ध्यान से देखना है अब बात करते हैं आज के main question की और आज मैंने इसे English medium में जानगोज कर लाया हूँ क्योंकि इसकी दो बजा पहली बात English medium में कुछ एक ऐसे words होते हैं जो आपको पता लगने चाहिए और ये क्यों जरूरी है क्योंकि कई बार क्या होता है कि question हिंदी में गलत दिया गया होता है और आपको मजबूरन English language को देखना पड़ेगा उस समय आप ये नहीं कहोगे कि सर इसमें गलत है तो हम अब नहीं करेंगे हमें grace mark मिलेगा ऐसा नहीं होता है हिंदी में गलत हुआ लेकिन English में ठीक हुआ तो grace mark नहीं मिलता है तो अपनी preparation हमने इस प्रकार से चलनी है कि अगर एक में गलत आ जाए क्योंकि अकसर ये होता ही है कि हिंदी language में कुछ न कुछ गलती होती ही है इस question में sitting arrangement में तो हमेशा English भी आपने देखनी है तो आज English में मैं लेकर आया हूँ यहां कहा गया है कि eight student study in eight floor school starting floor from one to eight floor मतलब कि जो starting धो पहला होगा तो यहाँ पर हमने 8 floor बना देने हैं से तो चलिए 8 floor बनाते है आाठ फड़ोर आध फ्लोर हम यहां बैएनके तो यह हमारा सबसे पहला फ्लोर कि ये दूसरा फ्लोर कि यह तीसरा फीजालगो कि यह हमारा तीसरा फ्लोर चौत अब्युद्षव धाशची पै अब यहां देखिए कॉस्टिन में कहा गया है अब नंबर देते हैं यह हमारा आठवाँ फ्लोर है यहां पर विक्ति बठाऊंगा है ना यहां पर तो विक्ति बठाएंगे और यहां सब्जेक्ट बठा लेंगे और आगे अगर कोई पॉसिबिल्टी बनती है तो उसके लिए भी हम यहां पर अरेंज रखते हैं अपने अब यहां विक्तियों को बठा लेते हैं सबसे पहला विक्ति यहां पर आएगा हमारा आठवाँ फिर साथवाँ फिर छटा फिर पांचवाँ फिर चौथा तीसरा दूसरा और पहला यह हमारे पास यहां विक्ति आ चुके अब कॉशन में कहा गया है कि Each student has different classes to attend मतलब हर एक बच्चे के पास एक different class है which is running on 8 different floors मतलब यह वो की अलग-अलग different floor पर अपनी class ले रहे हैं और बच्चों के नाम यहां दिये गए हैं A, B, C, D, E, F, G और H attend mathematics, arts, hindi, english, science, french, social science and physical education तो यहां पर हमारे पास different बच्चे और different class दी गई है मतलब यहां पर हमारे पास दो चीज़े दी गई है तो इसका मतलब यह है two variable question तो इस question को सबसे पहले हम करेंगे यहां पर तो यहां से हमारा question शुरू हो रहा है यह हमारा question यहां पर शुरू हो रहा है कि physical education class happened at floor 1 तो physical education यहां पर आती है तो physical education के लिए पी लिखूंगा physical education हमारी class number 1 पर होती है मतलब floor 1 पर होती है और आगे कहा गया है B has to climb 5 floor मैं इंक थोड़ी छोटी कर लेता हूं इसकी यहां कहा गया है कि B has to climb 5 floor whereas the student studying science has to climb 2 less अब यहां पर कहा गया है कि B has to climb 5 floor मतलब कि B को 5 floor उपर जाना पड़ता है तो 5 floor मतलब यह पांचवे number पर कौन आएगा B आएगा क्योंकि यहां पर कहा गया है कि B को 5 number floor पर जाना पड़ता है लेकिन उसी के साथ यह बात कही गई है whereas the student studying science has to climb 2 less मतलब कि यह यहां पर क्या कहा गया है 2 less किसके respect में कहा गया है यहां पर कहा गया है सबसे पहले कहा था कि B has to climb 5 floor whereas the student studying science has to climb 2 less मतलब कि B से 2 floor नीचे 2 floor नीचे वो बच्चा पड़ता है जो science पड़ता है मतलब 5 में से 2 minus करोगे 2 floor नीचे तो यहां पर आप देखोगे study social science तो F जो है social science study नहीं करता climb the maximum floor whereas H climbs the least तो यह क्या कहा गया है यह भी आपको मैं बता देता हूँ यहां कहा गया है कि F who does not study social science ठीक है climbs the maximum floor तो इसका मतलब F जो है वो सबसे उपर वाले floor पर रहता है यह यहां पर कहा गया है इसका बोलने का मतलब यह है तो F सबसे उपर वाले floor पर रहता है आगे क्या कहा गया है आगे एक और line कही गई है whereas H climbs the least तो H मतलब सबसे नीचे वाले floor पर रहता है तो least यहां पर इसका मतलब होता है सबसे नीचे तो h सबसे नीचे बारे floor पर रहता है अब यहां कहा गया है कि all three language classes happen on consecutive floor in alphabetic order तो यहां कहा गया है कि जो तीन यहां पर language की classes है language की classes कौन कौन सी एक तो हिंदी हो गई, English हो गई और French यह alphabetic order पर रहती है अब alphabetic order कौन सा ascending यह descending यह नहीं बताया गया लेकिन यह कहा गया है कि alphabetic order पर रहती है तो ठीक है हमने यह भी मान लिया क्यूंकि अब देखो alphabetic order कहा गया है तो यह भी हो सकता है कि सबसे पहले हमने जैसे सबसे पहले यहां क्या आएगा सबसे पहले यहां पर E है जैसे E, F, H ऐसे भी आ सकता है कि उपर English आए फिर French, Hindi, Alphabetic Order पर या फिर ऐसे भी हो सकता है कि यह इस परकार से आए कि E यहाँ पर आए English, फिर French, फिर Hindi यह इस परकार से भी आ सकता है ठीक है अब आगे कहा गया है आगे आप Question पढ़ोगे यहाँ कहा गया है कि C and D attend class on even floors तो C और D है वो even floor पर रहते हैं तो even floor हमारे पास यहाँ पर कितने बचे हैं तो 3 even floor है, एक तो 6, एक 5, चार और एक 2 तो यहाँ पर यह कहीं पर भी आ सकते हैं D और C तो ठीक है अभी हमें यह पता नहीं यह कहा आएंगे आगे कहा गया है A study on floor number 2 what does not study mathematics तो A जो है वो floor number दूसरे पर पढ़ता है तो A दूसरे floor पर पढ़ता है लेकिन वो mathematics नहीं पढ़ता यह हमने याद रखना है ठीक है और यहाँ पर कही गई थी बात कि C and D attend class on even floor ठीक है मतलब कि even floor यहाँ पर यह भी हो सकता है कि D यहाँ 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 पर कहने का मतलब है क्योंकि even floor हमारे पास दो ही बचते है अब आगे कहा गया है G studies four floor lower than E यह यहाँ पर question देखिए इस question में कहा गया है कि G studies four floor lower than E who accompanies D till the sixth floor अब यह किसके बात कही गई है तो आपको पता है who का मतलब होता है जो तो जो के respect में बात कही गई किसके लिए होती है ठीक पहले व्यक्ति के लिए E का मतलब यह है अब यहाँ भी कहा गया है कि G studies four floor lower मतलब कि जहाँ पर भी E आएगा उसके एक, दो, तीन, चौते floor पर कौन आएगा वो आएगा हमारा G और यहाँ पर कहा गया है who accompanies D till the sixth floor मतलब कि accompanies का मतलब है वो एक तरह से वो उसका पडोसी है किसका D का जो की छटे floor पर है तो यहाँ पर एक चीज हमें clear हो चुकी है वो clear क्या हुई कि हमारा D चटे floor पर आएगा D हमारा कहां आएगा D आएगा हमारा चटे floor पर यह question में ही कही गई बात है तो इसका मतलब C हमारा चौते floor पर आएगा और यहाँ हमारा आएगा E E से कितने 4 floor नीचे कौन है G है तो 1, 2, 3, 4 तो यहाँ पर आजाएगा G तो व्यक्ति हो चुके अरेंज हमारे सारे तो व्यक्ति हमने सारे अरेंज कर दिये अब यहाँ पर बात करते हैं हमने class यहाँ पर देनी है अब यहाँ कहा गया है C does not study either mathematics और arts मतलब C जो है वो ना तो mathematics पढ़ता है और ना ही arts पढ़ता है अब यहाँ कहा गया है कि हिंदी class और are on seventh floor तो साथवे floor पर कौन सी class लग रही है वो है हिंदी और language के respect में हमसे एक बात कही गई थी कि language आएगी अपने alphabetic order पे तो language हमारी तीन है English language कौन कौन सी है language तीन है हमारे पास एक तो हमारे पास हिंदी है English है और French है अब यहाँ पर alphabetic order पे यह आएगी अब क्या यहाँ पर हिंदी यहाँ पर है तो क्या यहाँ उपर अब हमारी English और French आ सकती है French और English उपर आ सकती है नहीं इसका मतलब यह नीची आएगी तो French यहाँ आएगी पहले E आएगा क्योंकि पहले E आता है तो English पहले आएगी फिर यहाँ French आएगा क्योंकि alphabetic order पर चल रहे है मतलब पहले E आया तो फिर French फिर Hindi अब यह उपर से नीचे क्यों नहीं आया जो मैं पहले कह रहा था क्योंकि यहाँ तो जगा ही नहीं बचती तो इसलिए हमने यह बाला order follow किया अब यहाँ पर हमारे पास व्यक्ती कौन-कौन से बच रहे है तो यह हमारे पास व्यक्ती बच रहे है और कुछ हमारे पास यहाँ topic बच रहे है अब इसे फिर से पढ़ते हैं हमने कहाँ पर question छोड़ा तो physical education हमने पढ़ा लिया ठीक है we have climbed five floor whereas a student studying science has to climb two less यह भी नहीं कर लिया f who does not study social science तो f के पास social science नहीं आएगी f के पास social science नहीं आएगी मतलब social science sst में यहाँ पर cut कर देता हूँ social science यहाँ नहीं आएगी तो बची कौन-कौन सी languages यहाँ पर तो एक तो बची यहाँ पर हमारे पास social science अगर यह नहीं पढ़ेगा तो एक तो बची हमारे पास science यह भी हो चुका एक तो बचा हमारे पास arts एक बचा mathematics है ना यह हमारे पास कुछ topic बच रहे हैं या फिर हो सकता है इसके पास आए तो यह हमारे यहाँ पर फच रही है conclusion या तो यहाँ पर क्या आएगा arts आएगा या तो यहाँ पर mathematics आएगा यह हमें fix नहीं है अब आगे पढ़ते हैं यहाँ कहा गया है यहाँ कहा गया है कि यह हमने कर दिया इसे हम कट कर देंगे अब यहाँ पर mathematics नहीं पढ़ता है तो हो सकता है हमारा social science पढ़े या फिर arts पढ़े यह भी तो है यहाँ पर दो possibilities अब आगे देखने हैं क्या कहा गया है यह भी हमने कर लिया तो तीन हमारे subject बचे हैं तो सी ना तो हमारा mathematics पढ़ता है और ना ही arts पढ़ता है तो सी हमारा क्या पढ़ेगा social science पढ़ेगा है ना क्यूंकि तीन ही subject हमारे पास बच रही है तो सी क्या पढ़ेगा सी पढ़ेगा social science स्स्ट मैं यहाँ पर लिख लेता हूँ अब बचे हैं दो subject mathematics और arts a के बारे में कहा गया है कि a mathematics नहीं पढ़ता तो इसका मतलब a पढ़ेगा arts एक subject बचा बो की है mathematics वो कौन पढ़ेगा वो पढ़ेगा f क्यूंकि यह social science नहीं पढ़ता था तो इसलिए हमने यह इसे include नहीं किया तो हो चुका हमारा पूरा question solve अब यहां से question कैसे पूछे जाएंगे कि B क्या पढ़ता है English पढ़ता है या B के उपर वाला विक्ति क्या पढ़ता है French पढ़ता है तो इस प्रकार से यहां पर यह question बन जाएंगे तो main होता है यही आपका question solve करना तो यह आपका main question होता है आगे question तो आप ठीक कर लोगे जो भी पुछे जाएंगे तो I hope आपको आज की वीडियो अच्छी लगी होगी तो ये थे आज की कुछ important questions अब जैसे कि मैंने आपको बताया था telegram group आपने join कर लेना है मैं आपको link दे दूँगा description में भी दे दूँगा और आपको comment section में भी link दे दूँगा और जिसको भी बहाँ पर आपको कोई topic चाहिए जैसे कोई चीज मैंने पढ़ाई आपको और चाते हो आपकी ये हमने नहीं पढ़ा और हम पढ़ना चाते हैं मैं आपको उसकी वीडियो का link दे दूँगा और कोई ऐसा नया topic होता है जो मैंने नहीं पढ़ाया है और आप पढ़ना चाते हो तो आप comment करके जरूर बताना तो I hope आपको आज की वीडियो अच्छी लेगी होगी तो मिलते हैं आपसे next वीडियो में